अच्छा, इसके बाद सिर्फ रिएक्शन है यार, उसमें मेरा कोई योगदान नहीं है। आइए चलिए, देखिए लास्ट क्लास में हमने आपको बताया था आ, किसका प्रिपरेशन कराया था, K two C R two O seven का, है ना। अब जरा हमें देखना है structure of K two C R two O seven, या मैं इसे ऐसा लिख दूं C R two O seven two minus, ठीक है। जरा ध्यान से समझिएगा, है ना, सुनो तो सही। देखिए C R two O seven का स्ट्रक्चर आपको याद रखना पड़ेगा, कुछ ऐसा बनता है। कैसा बनता है? बहुत अच्छे, नहीं यही है, क्राउन लाइक स्ट्रक्चर बोलते हैं। देखने में नहीं लग रहा थोड़ा सा क्राउन टाइप का नहीं लग रहा? अरे ये ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे, राजा का मुकुट नहीं लग रहा? तो फिर इसको क्राउन लाइक स्ट्रक्चर बोलते हैं। अब जरा समझिए सवाल कहां से आते हैं। इसमें दोनों साइड ये जो क्रोमियम है इसके इस तरफ भी ऑक्सीजन और, लेकिन अगर मैं इसके बॉन्ड लेंथ का नाम x कह दूं और इसको y कह दूं, दोनों कैसा रिश्ता होगा? पहला option A x greater than y, option B x less than y, option C x बराबर y, D आप बता दीजिए, डी ऑप्शन आप बता दीजिए। हाँ, तो कौन सा ऑप्शन आप चुनेंगे? ऑप्शन डी, सी बिल्कुल गलत। हाँ, कौन सा? बी, डी, अच्छा ये बिल्कुल सही। हाँ देखिए होगा क्या, कितने ऑक्सीजन दिख रहे हैं इस क्रोमियम के बगल में? चार। नंबरिंग कर देता हूं, थोड़ा सुविधा होगा बताने में। और ये रेजोनेंस करेगा क्या? लेकिन ध्यान रखिएगा कि ये रेजोनेंस में participate, do not participate in resonance. Hotchpotch तो नहीं हो गया ना? Do not participate in रेजोनेंस। क्यों? क्योंकि ये जो है इस इधर क्रोमियम से भी जुड़ा पड़ा है और इस क्रोमियम से भी जुड़ा पड़ा है, तो रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कौन करेगा? एक दो तीन, है कि नहीं? अच्छा, अगर कोई रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है तो बॉन्ड ऑर्डर बढ़ेगा कि घटेगा? बॉन्ड ऑर्डर बढ़ेगा या घटेगा? बढ़ेगा, बढ़ जाएगा। और अगर बॉन्ड ऑर्डर बढ़ जाएगा तो बॉन्ड लेंथ, यानी कि x जो है वो, हाँ बिल्कुल सी कौन बोला था? क्या ये बात समझ में आई? बोलो, क्या ये बात समझ में आई? हाँ क्लियर है बाबू? लेकिन लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है, नोट करके लिख देता हूं। This structure is not a valid structure, बता रहा हूं जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग, सिर्फ ये समझाने के लिए कि ये बड़ा होगा और ये छोटा होगा, इसके लिए ये स्ट्रक्चर सही है। एनसीईआरटी आपका ये स्ट्रक्चर नहीं देता है, बल्कि आपका ये स्ट्रक्चर देता है। अब जरा प्रॉब्लम समझिएगा, प्रॉब्लम समझिएगा। एक बार सवाल आया जेई में, how many chromium and oxygen bonds, तो इसके अनुसार लोगों ने गिनकर आंसर दे दिया, इसके अनुसार लोगों ने गिनकर, और बहुत सारे बुक्स में पहले यही लिखा हुआ था, लेकिन बाद में एनटीए वालों ने क्लियर करा कि भैया एनसीईआरटी में कहीं पे भी डबल बॉन्ड, तो इसीलिए यही सत्य है। तो अगर अगर आपसे कोई सवाल पूछेगा तो आंसर इसी पे देना है, उससे बस सिर्फ आपको ये समझना है कि x बड़ा होगा और सॉरी x छोटा होगा और y बड़ा होगा। बात समझ में आई? इस फर्क को फाइव पॉइंट जीरो हो गया ना, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, एनसीईआरटी में दिया तो रट लीजिए, सत्य है ये, है ना। हाँ, एनसीईआरटी सत्य है। एनसीईआरटी ने अगर लिख दिया कि दिन में सूरज छुप जाता है तो छुप जाता है। चलिए नोट करें, फिर आगे बढ़ते हैं। लगता है हटा दिया, अरे नहीं नीचे है यार। हाँ दिख रहा है आपको, इसमें कहीं पे भी इसने डबल वन बनाया है, तो इसलिए हम भी नहीं बना सकते, और आपको इन्हीं को सत्य मानना है। इन्होंने माइनस टू ऊपर दिखा दिया ना, आप भी माइनस टू ऊपर दिखा दीजिएगा। लेकिन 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 नोटेबल बात यह है, क्या मैं इस पर लिख सकता हूं क्या? बिल्कुल लिख सकता हूं, एक सेकेंड, हल्ला नहीं हल्ला नहीं। नोटेबल बात यह है, आप बॉन्ड लेंथ देखिए, एक सौ तिरसठ, और ये यानी कि इसका बॉन्ड लेंथ, अगर मैंने इसको x माना था और इसको, तो x is less than, उल्टा दिया था सिंबल, ठीक था, यही था ना, हाँ, तो x less than y हो जाएगा। और रीजन क्या है, ये रेजोनेंस में चले जाएंगे, है ना, तो रेजोनेंस हम इसके आधार पे तो नहीं समझा पाएंगे, इसलिए मैंने आपको इसके दो स्ट्रक्चर बताए हैं, है ना, लेकिन मैंने साफ साफ लिख दिया कि सिर्फ ये समझने के लिए है, इसी से आप सारे आंसर देंगे। बात समझ में आई, क्लियर है? आगे करें, है ना। तो इस स्ट्रक्चर को लिख लीजिएगा, परम सत्य, है ना। ऐसा इसलिए क्योंकि एन सी ई आर टी कहते थे। जब एन टी ए को अपनी गलती का एहसास हुआ तो आप देखेंगे बहुत सारे बुक्स ने भी चेंज कर दिया। फिर पहले बहुत सारे बुक्स में भी वही दे रखा था। देखो यार, chemistry is a little bit complex, जैसे जैसे लोगों का नॉलेज बढ़ता है चेंज करते चले जाता है। रीजन तो यही था कि अप्रोप्रिएट यही है। खैर आइए, क्या ये बात क्लियर हो गई? वेरी सिमिलर टू that, अगर मैं आपसे कहूं कि आप मुझे डायग्राम बता दीजिए, एक और डायग्राम है उसके बगल में क्रोमेट का, क्रोमेट आयन का, ये वो डाइक्रोमेट था और अब हमें बनाना है, तो सी आर ओ फोर पे माइनस टू चार्ज, तो आपकी इच्छा कर रही होगी कि बना दे ऐसा, कैसा? बिल्कुल आपने अपने नॉलेज के अनुसार सत्य बनाया है, लेकिन परम सत्य क्या है? सिंगल बॉन्ड है, ठीक है। तो याद रखिएगा एज पर एन सी ई आर टी, ठीक है। हाँ आइए देखिए क्रोमेट आयन, है ना, दिख रहा है आपको? अच्छा कुछ चीजें और भी आपको दिखानी है, जैसे मैंने जो कल आपको बारह रिएक्शंस दिए थे, आइए वो भी दिखाते हैं। नीचे है वो, अच्छा वो के एम एन ओ फोर है, यहाँ पे दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा। आई आई माइनस चेंज हो रहा है, F E plus two change हो रहा है, एक ऑक्स फिर से, अरे ठीक है। तो ये सब आपको याद रखने हैं, इसी का ट्रिक मैंने बताया था कल जो समरी लिखाए थे ना, उसी का ट्रिक, मतलब ये यही सारे रिएक्शंस है जो आपको याद रखने हैं। हल्ला नहीं, आइए नोट करिए।
हो गया। अब इसके बाद हमें पांच छह रिएक्शन पढ़ना है, एक दो टेस्ट पढ़ना है जो कि दस से पंद्रह मिनट में खत्म हो जाएगा। फिर हमारा डी और एफ समाप्त, डी खत्म हो जाएगा। क्या किसका? इसका? अरे हाँ यार, किसका था? किसका था? माइनस टू का। अच्छा अभी देखा नहीं, अब देख लुक के बता दूं। आगे बढ़े क्या? आइए अब हमें पढ़ना है नेक्स्ट। देखिए इसके बाद कुछ रिएक्शंस है तो उसमें भी मैं आपको ट्रिक बता दूंगा, लेकिन ये आपको डायरेक्टली याद रखने हैं। हीटिंग इफेक्ट, हीटिंग इफेक्ट मतलब अगर आप पोटेशियम डाइक्रोमेट को गरम कर दें और गरम करके बिना तेल के फ्राई कर दें, है ना, तो ये कुछ ऐसा बनाएगा और इसका कलर होगा ग्रीन। ठीक है। और शांति शांति, क्या हुआ? अरे हल्ला क्यों कर रहे हो इतना? चलिए खत्म। ये K two C R two O four seven का रिएक्शन का है। इससे पहले हमने जो करा था वो था के एम एन ओ फोर का, ये K two C R two O seven का है। बस समाप्त। अब आपको मैं पाँच मिनट थोड़ा एक्स्ट्रा कुछ बताऊंगा, जैसे क्रोमाइल क्रोमाइड टेस्ट है ना, ठीक है, वो आपका बोनस है। और ब्रेथ एनालाइजर जिससे आजकल सवाल पूछे जाते हैं वो बताता हूँ। आपने देखा होगा स्पेशली एक जनवरी के आसपास पुलिस लेके घूमते रहता है पाइप, और उसमें बेवड़े लोगों को फुकवाया जाता है और फिर वो पकड़ा जाता है कि उसने ड्रिंक करा है। इसे कहते हैं ब्रेथ एनालाइजर। तो उसके लिए जो टेस्ट किया जाता है उसे कहते हैं क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट। तो पॉकेट, इस बार मैं ट्रिक बता दूंगा बचने का, उसका टेस्ट फेल हो जाएगा ना, एकदम एकदम। हो गया, हो गया। आइए नेक्स्ट हेडलाइन दीजिए, क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट। इसमें पांच से छह लाइन लिखने हैं, तो आप अलग से लिख लीजिए, ये बोनस है, है ना, आप याद रख लीजिएगा तो ठीक, नहीं लिखिएगा तो भी ठीक। सम इंपॉर्टेंट पॉइंट, पहला क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट। मैं पहले ही बोल दूं, ये जो है ये थोड़ा एक्स्ट्रा है, है ना, मतलब आप याद रखिएगा तो ठीक, नहीं याद रखिएगा तो भी ठीक। ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आएंगे। This test is used for detection of chloride ion in any sample. किसी भी सैंपल में क्लोराइड आयन का टेस्ट ये देता है, है ना। इसमें हम क्या करते हैं, पोटेशियम डाइक्रोमेट को नमक, जैसे हमने एक सैंपल लिया जिसमें नमक है और H two S O four के साथ मिलाते हैं तो ये बनता है K H S O four plus N A H S O four plus C R O two C L, और इसे ही कहते हैं क्रोमाइल, और इसका कलर होता है रेडिश ब्राउन, ब्राउनिश टाइप का होता है, है ना, रेडिश ब्राउन। और K T C R two O seven ये कैसा होता था? ऑरेंज। तो कलर चेंज हो जाएगा ना। मतलब अगर आप किसी सॉल्यूशन को लिए, जैसे आपने कोई सॉल्यूशन लिया जिसमें H two S O four भी है और एन ए सी एल भी है, आपको टेस्ट करना है कि उस सॉल्यूशन में क्लोराइड है कि नहीं, है ना। अब सब जगह आप नमक से मुंह में थोड़ी टेस्ट करते चलेंगे कि आपके नमक में पेस्ट है कि नहीं, है कि नहीं, हाँ हाँ हाँ, टूथपेस्ट में नमक है कि नहीं, है ना। तो आप आप घर पे जाके करिएगा, पोटेशियम डाइक्रोमेट उठा लीजिएगा और उसको डाल दीजिएगा तो वो क्रोमाइल बनाएगा और कलर चेंज हो जाएगा। तो समझ जाइएगा नमक में, है ना, ठीक है, समझ जाइएगा कि क्या है, आपके टूथपेस्ट में नमक है। अरे ये थोड़े इंपॉर्टेंट से हैं, स्पेशल पॉइंट है, रट्टा मार लीजिएगा घर पे जाके। हो गया हो गया हो गया, चलिए बताएं, हो गया, मेरा भी हो गया, बताएं आगे। देखिए अब एक और यूज जरा समझिएगा, उससे पहले हाँ, कौन कौन से आयन टेस्ट नहीं देते हैं। Chromyl test, chromyl test is not given by, अजी सुनो हल्ला नहीं, A G S N P B H G, ठीक है, आप पता नहीं कैसे रटोगे। अजी सुनो, शादी के बाद है ना प्यार हो गया। अरे यार रट्टा मारना है, भावनाओं पे ना जाए, है ना। और भाई साहब तुम मिलो, तुमको प्रैक्टिकल लाइफ सिखाते हैं, ठीक है। याद रखने का तरीका है ये, अजी सुनो प्यार हो गया। ये नहीं देते हैं, ये जो आयंस हैं, ये जो बट बट ये जो आयंस हैं ये टेस्ट नहीं देते हैं, याद रखिएगा। पूछा गया सवाल है, है ना, कि which of the following ions do not gives chromyl test, तो आपको याद रखना पड़ेगा कि यही चार हैं जो नहीं देंगे। इसके अलावा अरे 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 याद रखने के लिए बताए हैं, ज्यादा मजे ना ले, नहीं नहीं फिर से नहीं, अरे सुनो तो सही यार भाई, इसके बाद भी बहुत सारे ट्रिक बताने हैं मुझे, है ना। लालू गुड़ खा गया, गुड़ गुड़ तो, तुम लोगों ने क्या सुना, है ना। आगे मिलेंगे आपको निमोनिक्स, नहीं तो याद नहीं रख पाओगे आप, है ना, है ना। आगे मिलेंगे आपको। अभी एफ ब्लॉक का कराऊंगा तो उसमें तो काफी लंबा चौड़ा है, है ना। आइए करिए। दुनिया के सारे आयंस टेस्ट देंगे क्रोमाइल टेस्ट, मतलब अगर इनके जीवन में क्लोरीन है तो, लेकिन ये अगर चार होंगे तो ये नहीं बताएंगे, है ना। और ये चारों हैं A G S N P B और एच जी, ठीक है। अब आपको बताते हैं कि दारूबाज लोग कैसे पकड़ा जाते हैं। देखिए, breath analyser test, breath analyser analyser test. जब आप पोटेशियम डाइक्रोमेट, जैसे देखिए जो ड्रिंक किए हुए रहते हैं उनके मुंह में होगा अल्कोहल, फालतू बात है नहीं, बार बार एक ही बात क्या, C two H five O H है ना, C two H five O H, ये बाबू बनाता है chromyl sulphate C R S O four, और इसका कलर होता है ग्रीन, और ये कैसा, ऑरेंज। तो वो जब आपको फूकने के लिए टेस्ट पाइप देगा, वो एक्चुअल में कलर क्या एक्सपेक्ट कर रहा है, ग्रीन, ऑरेंज, ऑरेंज का ऑरेंज ही रहेगा। लेकिन अगर किसी ने ड्रिंक किया हुआ है और उसमें फूका तो उसमें अल्कोहल चला जाएगा, तो वो ऑरेंज कलर किसमें चेंज हो जाएगा, बस पकड़ा गए। अब अगर जितना ज्यादा ग्रीन डार्क होगा उतना ज्यादा अल्कोहल कंज्यूम करा है आपने। हाँ बताते हैं इससे बचने का तरीका, फूक ना मारे भाग जाए, ठीक है। तो पोटेशियम डाइक्रोमेट को अगर आप अल्कोहल से रिएक्ट कराएंगे तो क्रोमाइल सल्फेट बनेगा, और जिसका कलर कैसा होता है, ग्रीन, जिसका यूज हम करते हैं ब्रीथ एनालाइजर टेस्ट में, और अल्कोहल डिटेक्ट हो जाता है, डिटेक्शन ऑफ अल्कोहल बताए तो, डिटेक्शन ऑफ अल्कोहल। बचने का तरीका यही है, गाड़ी चालू करो भाग जाओ। वैसे एक बार एक केस हुआ था, एक आदमी था जिसपे बार बार ब्रेथ एनालाइजर लगा दिया जाता था और बार बार फाइन हो जाता था। बाद में उसने सच में लैब में प्रूफ कर दिया कि वो ड्रिंक नहीं करता, उसके शरीर में जब वो चावल खाता था ना, उसके फर्मेंटेशन से इतना ज़्यादा अल्कोहल बन जाता था। देखिए हम लोग खाते हैं चावल, चावल का फर्मेंटेशन होगा तो अल्कोहल बनेगा, ये एकदम श्योर शॉट बात है। यही बात है कि अगर आप भरपेट चावल खा लेते हैं, स्पेशली भात दाल चोखा जो कि हम लोगों का फेवरेट भोजन है, तो उसके बाद ऐसा नींद आता है, ऐसा नींद आता है, ऐसा नींद आता है कि मत ही पूछिए। या फिर आप खा लीजिए दही और चूड़ा, तो ऐसा धमाधम नींद आएगा, क्योंकि अल्कोहल बनेगा एक नंबर, है ना। अब ऐसा नहीं कि निकाल के बेच के दिए, है ना, इतना भी नहीं बनेगा, थोड़ा बहुत अमाउंट ज़्यादा में बनता है। तो अब क्या होगा, आपको नींद आना चालू हो जाएगी तेजी से, है ना, इसीलिए आपको डिजीनेस आना चालू हो जाता है, सुस्ती। यही वजह है कि जिसका वजन बढ़ जाता है तो लोग कहते हैं चावल खाना छोड़ दो। चावल खाएगा पंद्रह मिनट तो घुलटेगा बेड पे, सुस्ती आएगा तो, है ना। हाँ हाँ, अरे एक्सेप्शन की बात नहीं कर रहा मैं। और क्या बताना था यार इसमें, हाँ एक सवाल आपको मिलेगा, एक सवाल आपको मिलेगा, बोर्ड में भी है, why K two C R two O seven is preferred over N A two C R two O seven due to deliquescent nature. Deliquescent का मतलब होता है मॉइस्चर ऑब्जॉर्व कर लेना, मॉइस्चर एब्जॉर्ब करने लेना, है ना। तो अगर आपको कभी रिएक्शन में K two C R two O seven दिया हो और N A two C R two O seven दिया हो तो आप किसको प्रेफर करेंगे? K two C R two O seven is preferred over, इसको प्रेफर करेंगे, है ना। ऐसा इसलिए क्योंकि N A two C R two O seven क्या होता है, डेलिसिक्वेंट होता है, है ना। डेलिसिक्वेंट मतलब N A two C R two O seven moisture को एब्जॉर्ब कर लेगा, तो आपके रिएक्शन को थोड़ा स्लो कर, कर देगा ना, इसीलिए इसको प्रेफर करते हैं, ध्यान रखिएगा। और एक लास्ट बात, और इसी के साथ डी खत्म, डी ब्लॉक खत्म। Chromium five will show disproportion reaction, proportion reaction, that is C R O four three minus plus eight H plus, समाप्त। D block. देखिए अगर आप यहां पे निकाले, इसका ऑक्सीडेशन नंबर कितना आ रहा है, इसका क्रोमियम का पांच, और यहां पर छह, और यहां पे यानी इसी का ऑक्सीडेशन हो रहा है और इसी का क्या बाबू। अगर किसी कंपाउंड में आपको प्रोडक्ट बन रहा हो K two C R two O seven और N A two C R two O seven, N A two C R two O seven बना था पिछले क्लास वाला नोट्स देखो एक बार, बताते हैं कहां पे मिला। एक जगह बन रहा है ना N A two C R two O seven, जिसको फिर आप के सी एल से ट्रीट कर रहे होंगे, याद आया? N A two C R two O seven बना, उसको आपने के सी एल से ट्रीट करा, फिर K two C R two O seven बना। तो वहां पर अगर आपसे पूछा जाए कि आप N A two C R two O seven पे क्यों नहीं रुक जा रहे हैं, आगे क्यों बढ़ना चाह रहे हैं, तो ऐसा इसलिए क्योंकि ये वाटर को एब्जॉर्ब कर लेता है। ठीक है, बात समझ में आई क्या? तो इसी के साथ आपका डी ब्लॉक समाप्त होता है। यस, हो गया, क्लियर है? चलिए आइए तो धमाधम आप सवाल करे जाएं थोड़े। हाँ बिल्कुल, देखिए कौन टीचर कैसा पढ़ा रहा है ये तभी आपको मालूम चलेगा जब आप सवाल करेंगे, या आपको कितना समझ में आया। अगर सवाल बन गए तो अच्छा चल रहा है मामला, और नहीं बना तो फिर तो फिर बकवास चल रहा है। आइए, हो गया क्या? पहले नीट का करोगे कि जेई का? नहीं, इसी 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 क्वेश्चंस में से ही बोर्ड के क्वेश्चन भी आएंगे आपको। हो गया? बढ़े, लिखिए पहला सवाल। मुझे लगता है ये क्वेश्चन आप आसानी से बता दोगे। पहला सवाल, in the neutral और faintly alkaline medium, in the neutral और फेंटली अल्कलाइन मीडियम, इतना बार बोलने से अच्छा है। नीट दो हज़ार बाईस, इन the neutral और इन the neutral और न्यूट्रल और alkaline, faintly alkaline, faintly alkaline medium, K M N O four oxidize oxidizes iodine into iodate. Iodine को किस में चेंज कर देता था? D I, iodide into iodate. The change in oxidation number, the change in oxidation number of manganese will be option A plus seven to plus four, plus six to plus four, plus seven to plus three, plus six to plus five. हाँ हाँ, बैन एक सौ, तो यानी कि सात से, याद आया? बाकी का तो पता नहीं, कुरमाइल टेस्ट याद रहेगा है कि नहीं? क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? बताए जरा। अरे बोलो यार। Iodide into iodate, I minus change हो जाता था ना, आईओ थ्री माइनस में, ये अल्कलाइन वाला है, आई माइनस चेंज हो रहा था आई टू किसमें, एसिडिक में। एक बार चार्ट खोलो, कंफर्म समझ में आ जाएगा। एक बार चार्ट खोलिए आप दोनों देखिए, एसिडिक का देखिए और बेसिक का देखिए, सॉरी न्यूट्रल का देखिए। आईओ थ्री माइनस में है ना, आयोडेट वही तो है, है ना, वहां पे चेंज हो रहा था ये आईओ थ्री माइनस में, है ना, और वहां पर चेंज हो रहा था आई माइनस I to में। अब फर्क समझ में आया ना?
लेकिन फिलहाल हमें इससे मतलब नहीं है, ये तो बस उलझाने के लिए दिया है, आपको तो बस बताना था एम एन का चेंज है कि नहीं। हाँ बिल्कुल, मतलब ये नहीं भी देता तो काम चल जाता है कि नहीं, वो बस उलझाने के लिए दिया था, है ना। समझ में आया कि नहीं, क्लियर है? कितनों से बन गया था बस, बाकी लोग चलिए ठीक है। नेक्स्ट बनाए जरा, लिखिए when neutral और faintly alkaline, when neutral, when neutral और faintly alkaline और faintly alkaline K M N O four is treated with is treated with potassium iodide, potassium iodide मतलब K I, iodide ion will change into, iodide ion will change into option A I two, B I O four minus और C I O three minus और D I O minus. I O बिल्कुल सही, ठीक है। अब आपसे नीट बन जाएगा, बस यही है। चलिए आ जाइए, जेई का भी कुछ कर ले। हाँ देखिए सवाल है, the equilibrium C R two O seven two minus shift to C R O four two minus is shifted to the right. Option A an acidic medium, option B a basic medium, option C a weakly acid medium, neutral medium. हाँ भाई साहब, किधर से किधर जा रहा है? याद है ट्रिक? मैंने कहा था कलर लिख लीजिए, इसका कलर और इसका कलर, और फिर मैंने आपको कहा था यानी कि बेस होगा तो ऑरेंज से, और आपको जाना किधर से किधर है, ऑरेंज से, तभी तो राइट साइड जाएंगे। B is the right one. ठीक है, क्लियर है बाबू? क्लियर है कि नहीं? क्लियर है कि नहीं? है कि नहीं? आइए देखिए एक छोटा सा सवाल लिखिए फिर से, जेई दो हज़ार चौबीस, जेई दो हज़ार चौबीस। ये असर्शन रीजन है, स्टेटमेंट वन है, स्टेटमेंट वन है fusion of M N O two. M N O two को क्या कहते थे?
M N O two को पायरोलुसाइट, और पायरोलुसाइट के साथ K O H मिलाकर क्या बनता था? O A मतलब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, अरे मैग्नेट, कलुआ, और फिर कलुआ को क्या बनाएंगे? हल्क। तो पहला ही सवाल यही है, with K O H and oxidizing agent gives dark green K two M N O four, और स्टेटमेंट टू है magnet ion, magnet ion gives permanganate ion on electrolytic oxidation. बताइए कौन सा ट्रू कौन सा फॉल्स? दोनों ट्रू है, बिल्कुल सही बात, both are true, both are true. लेकिन एफ ब्लॉक करूंगा तो फिर डी के क्वेश्चन आप लोग करोगे नहीं, क्योंकि आगे बढ़ गए तो पीछे पढ़ोगे नहीं, है कि नहीं? इसीलिए पहले निपटा देता हूं इसे, है कि नहीं? फिर आपको अंदर से, अंतरात्मा से आवाज आता है, जा ये तो पढ़ चुके, अब इसको थोड़ी पढ़ना है दोबारा, है कि नहीं? तो इसीलिए मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवा देता हूं, लेटेस्ट है ना, अब तीन सौ साल पुराना भी नहीं कराऊंगा, जो अभी ट्रेंड में है वही। देखिए कितना छोटा और तुच्छ प्रश्न पूछा है जनवरी दो हज़ार चौबीस में I I T ने। देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन है, the orange colour of K two C R two O seven and purple colour of K M N O four is due to the orange colour of K two C R two O seven, the orange colour of K two C R two O seven and pink colour of K M N O four is due to, किसके कारण? पहला ऑप्शन है चार्ज ट्रांसफर ट्रांजिशन, दूसरा है डी डी ट्रांजिशन, तीसरा भी डी डी ट्रांजिशन और चौथा भी डी डी ट्रांजिशन। हाँ एल एम सी टी तो चार्ज ट्रांसफर ही तो बोलते हैं उसको। हाँ तो option A is the right. तो डी डी ट्रांजिशन कौन चिल्लाया?
ऑप्शन ए है charge transfer in both, option B है डी डी ट्रांजिशन, नहीं नहीं मत मारो मर जाएगा बेचारा, डी डी ट्रांजिशन, आवाज नहीं, D D transition in K two C R two O seven, C है बाबू D D transition in K M N O four, और डी है D D transition in both. बताइए। बिल्कुल सही जवाब। और ये था जेई दो हज़ार चौबीस। ठीक है, और बनाओगे? आइए आपको बताएं, आपको कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा, मजे आ जाएंगे आपको। देखिए एक डायरेक्ट सवाल, अच्छा पहले चलो, क्या बाबू के टू, हाँ बिल्कुल, उसमें एम एन प्लस सिक्स है तो अनपेयर्ड है ना, हाँ हो गया, हो गया बाबू। आइए देखिए सारे क्वेश्चन आपसे धमाधम बनेंगे एकदम, बस आप बताते चलिए। यार मेरा मोबाइल हैंग हो गया लगता। ये है जेई दो हज़ार चौबीस, again in alkaline medium M N O four minus oxidizes, ओ काफी छोटा हो गया क्या? अरे थोड़ा तेजी से लिखने के चक्कर में हो गया था, बहुत क्वेश्चन है यार, तो मैं चाह रहा हूं कि मैक्सिमम आपको करा दूं, क्योंकि मैं बताऊं, देखिए कुछ सत्य जान लीजिए, भारत में दो ही इंस्टीट्यूट है जो क्वेश्चन बनाता है, और यू पी एस सी, वो एडवांस वही हुआ, आई I T तो हुआ, आई I T और यू पी एस सी। तो आई I T का क्वेश्चन अगर आप रट रहे हैं जैसे चौबीस का, तो एक दो साल बाद आपको मिलेगा नीट में, नीट के क्वेश्चन भी मिलेंगे आई I T में। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो नीट में पहले पूछे आई I T में। तो कुछ कॉमन जो क्वेश्चन कॉमन है, अच्छा वो आपके बोर्ड के पॉइंट से भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो एन सी ई आर टी के लाइन से क्वेश्चन है, तो वही क्वेश्चंस मोस्ट ऑफ that चीज़ें मैं आपको करवा रहा हूँ, है ना। बिल्कुल यार। In alkaline medium, in alkaline medium M N O four minus oxidize I minus two, option A I O minus, I O four minus, I two, I O, alkaline है ना। फर्क समझ में आया? फर्क समझ में आया क्या? देखिए लिखिए जरा एक क्वेश्चन लिख लो यार, आप डायरेक्ट लिखो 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 जरा जल्दी लिखिए। इन न्यूट्रल और alkaline solution, in neutral और alkaline solution M N O four oxidize, M N O four oxidize thiosulphate, in neutral और alkaline solution M N O four oxidize thiosulphite, thiosulphate two, thiosulphate two, option A S two O seven two minus, S two O eight S O three two minus, S O four, J E E दो हज़ार बाईस। अरे आपको मिल जाएंगे अस्सी परसेंट क्वेश्चन आपको आपके नोट से ही मिलेंगे, टेंशन ना ले। ये आपको दिखेगा अगले साल जब पेपर आएगा ना तो मैं दिखा दूंगा, अगर कभी सौभाग्य मिला। <laughs> अब मुझे भी लग रहा फिर भी याद करोगे, क्वेश्चन देखोगे तो समझ में आ जाएगा कि। एक क्वेश्चन और है, K M N O four oxidize, K M N O four oxidize I minus, I minus in acidic and neutral. हाँ, इन एसिडिक एंड न्यूट्रल दोनों में पूछ रहा है, किसको किस में करेगा? एसिडिक में आई माइनस कहाँ चला जाएगा और इसमें आई ओ थ्री माइनस, बिल्कुल सही। ये है जेई दो हज़ार तेईस, इसलिए मैंने आपको इसका ट्रिक बताया था, सबसे ज्यादा सवाल यहीं से आते हैं। ओके लिख लो, K M N O four oxidize, बिल्कुल सही, K M N O four oxidize I minus into in acidic medium oblique basic in neutral, नहीं बेसिक पढ़ना नहीं था, भूल गया था, इन न्यूट्रल मीडियम। सॉल्यूशन तो आपको पता ही है, यही पूछा था जेई दो हज़ार तेईस में। क्या बाबू, कंसेप्ट वही रहेगा ना। अगर कोई इंस्टीट्यूट चालीस साल से क्वेश्चन सेट कर रहा है, कितना नया क्वेश्चन बना लेगा यार, सिलेबस वही है। अब ऐसा तो नहीं कि बेवकूफों टाइप पूछेगा इनमें से कौन सा डी ब्लॉक का एलिमेंट है पहचानिए, है ना। क्वेश्चन जो स्टैंडर्ड है वो खत्म हो चुके हैं। डी ब्लॉक यहीं पे हमने सारे इंपॉर्टेंट सवाल कर लिए हैं ना डी ब्लॉक के भी, ठीक है। अब अपन चालू करते हैं ए ब्लॉक। थोड़ा इंट्रो इंट्रो दे देता हूँ, कल वहां से चालू कर दूंगा। हाँ क्या, अरे इंट्रो दे रहा हूँ, पूरा बताऊंगा थोड़ी ना। क्या है, क्या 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 बोले यार, नया से? हाँ तो एक काम करते हैं, नए साल से करेंगे नया शुरुआत। मैं आपको कुछ पुरानी बातें मुझे रिकॉल करानी पड़ेंगी, मुझे पता है, है ना। तो कल अपन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से डायरेक्टली चालू कर लेंगे। एफ ब्लॉक सबसे पहले स्टार्ट कहाँ से होता है हमारा? हमने डी कहाँ से स्टार्ट करा था? स्कैंडियम से। अरे स्कैंडियम इक्कीस और उसके बाद बीस, फिर आपको याद आ रहा है इसके नीचे क्या था? स्कैंडियम के नीचे यारी जरा नहीं माना, हाँ वाइट्रियम उनतालीस, और इसके नीचे जर्कोनियम चालीस, और इसके नीचे अब आपको याद आ रहा होगा इसके नीचे एक्टिनियम। ये कितना था बाबू? और यहां पर कितने छुप गए थे? चौदह। और इसके बाद कौन आ रहा था? और इसके बाद रदरफोर्डियम सौ, और ये था हमारा नवासी, और कितना गायब हो गया? मैंने आपको बताया था ये किस में आएगा? फोर एफ में, और ये आएगा, बिल्कुल सही। इसे हम क्या कहते हैं? लैंथेनॉइड्स, है ना। अट्ठावन से इकहत्तर कहलाता है लैंथेनॉइड्स, और नब्बे से एक सौ तीन कहलाता है एक्टिनॉइड्स। इसे हम कहते थे फोर एफ सीरीज और इसे हम कहते थे फाइव एफ सीरीज। ऐसा इसलिए क्योंकि लैंथेनम होता था डी वन से चालू और ये होता था डी टू, है ना। तो आप देखेंगे कि फोर एफ के कॉन्फ़िगरेशन में, मतलब फोर एफ ब्लॉक के या लैंथेनॉइड्स के कॉन्फ़िगरेशन में मैक्सिमम में दो बातें आएंगी, या तो डी का जीरो होगा या तो डी का, ठीक है, दो ही चीजें आएंगी। डी टू तो आ नहीं सकता क्योंकि डी टू तो इसके बाद है, ठीक। और अगर जीरो और वन आ रहा है तो जीरो अगर आएगा तो हम उसे कहेंगे नॉर्मल कॉन्फ़िगरेशन, और वन आ गया तो एक्सेप्शनल कॉन्फ़िगरेशन। तीन जगहों पे एक्सेप्शन आपको देखने को मिलेंगे, लैंथेनम में, ठीक है, उसके बाद आपको मिलेंगे सी, नहीं सी तो नीचे है, लैंथेनम में मिलेंगे, फिर आपको मिलेंगे जीडी, गंडोलियम इसे बोलते हैं, गंडोलियम, गंडोलियम, और फिर लास्ट वाला हमारा ल्यूटेशियम, ठीक है। इन तीनों का मैं लिखा दूंगा, ठीक है, इसी को मैं कह रहा था लालू गुड़ खाएगा, लालू गुड़ खाएगा, ये डी वन होगा, है ना। तो lanthanum D one, lutetium D one और गंडोलियम डी वन, ठीक है। तो अपन कल बात करेंगे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में, उससे पहले मुझे एलिमेंट्स वगैरह भी बताने हैं। बोलो क्लियर है?